Hello and welcome my dear student. दोस्तों स्वागत है आपका sscadda और Adda247 पे। चलिएगा शुरुआत किया जाएगा अपने इस सेशन का। और हाँ यार, आज तुम लोग एक बात तो महसूस कर रहे होगे कि आशुतोष सर आज आप हैं लाइव, वो भी अपने पूर्ण रूप में। मतलब कई स्टूडेंट आज तक हमको इस तरीके से नहीं देखे होंगे जैसा अभी देख रहे हैं। तो यार मैं बताऊं, डेली तो हम लोग थोड़ा क्रोमा वगैरह प्रॉपर कट करके आते हैं, लेकिन अभी जो आप हमको देख पा रहे हैं यही मैं वास्तविक हूं और यही हमारी छवि है, ठीक है ना। तो शुरुआत किया जाए लेक्चर की। चलो देखते हैं कि लेक्चर में क्या रहता है। एक्चुअली कुछ टेक्निकल सेटिंग्स होती हैं, आज वो टेक्निकल सेटिंग मुझसे हो नहीं पा रही थी, थोड़ी लाइट वाइट प्रॉब्लम थी। तो मैंने कहा कि आ, देखा, देखो एक स्टूडेंट लिख रहे हैं डीकॉक सर जी को क्या हुआ, क्यों मतलब बुरे दिख रहे हैं क्या यार। I hope कि ठीक ही ठाक चल रहा होगा सेशन। तो शुरुआत करते हैं अपने सेशन का और देखते हैं कि हम लोग gs के इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में क्या पढ़ने वाले हैं। लेकिन यार उससे पहले एक दो आपसे बातें हैं जो जरूर हो जानी चाहिए। आपका सीएचएसएल का एग्जाम है, ठीक है ना, आपका सीएचएसएल का एग्जाम है। अब उस सीएचएसएल के एग्जाम को हम लोगों को हैंडल करना है, आगे पढ़ना है और बढ़ाना है, ठीक है ना। उस सीएचएसएल के लिए आपके लिए अड्डा की जो सबसे बेस्ट टेस्ट सीरीज है, अड्डा की जो सबसे बेस्ट टेस्ट सीरीज है उसे अड्डा ने जारी किया। आज मैंने अपनी मैनेजमेंट टीम से बात किया कि सर हमारे लड़के अब सीएचएसएल की प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं, तो भैया इस कोड से आपको 78% ऑफ पे सीएचएसएल का ये टेस्ट सीरीज मिलेगा। और इस टेस्ट सीरीज के जरिए, इस टेस्ट सीरीज के जरिए आप लोग क्या करिए कि शुरुआत कर दीजिए अपने एसएससी सीएचएसएल की तैयारी का, ठीक है ना, एसएससी सीएचएसएल की तैयारी का। शुरू करें आज के सेशन को, आज के सेशन को शुरुआत करें। तो चलो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से, देखते हैं कि क्वेश्चन क्या है और किस तरीके का हम लोग से पूछा जाएगा। यार बनारसी पान कह रहे हैं कि गुरुजी आपका चेहरा उत-, उतरा हुआ है, तो कुछ लोग कह रहे हैं नहीं सर आप जो नेचुरली दिख रहे हैं वो स्मार्ट दिख रहे हैं। अब मुझे नहीं पता मेरा चेहरा कैसा दिख रहा है, लेकिन एक बात तय है कि पढ़ाई अच्छी दिखनी चाहिए, चेहरा तो सेकेंडरी है यार, पहली तो पढ़ाई है ना, ठीक है। तो let's start the our study. First question on your screen, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर रहा है कि इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है कंप्यूटर से रिलेटेड। जैसे अब आपसे यह भी पूछ सकता है कि माउस की खोज किसने की, डब्ल्यू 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 के जनक कौन है, ठीक है ना, डब्ल्यू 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 के जनक कौन है। तो भैया माउस की खोज डगलस इंजेलवर्ट ने की थी, डगलस इंजेलवर्ट ने। डब्ल्यू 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 की खोज आपके किया था आ, टिम बर्नर्स ली ने, टिम बर्नर्स ली ने। और इनमें से ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा नहीं है, तो क्रोम। क्रोम तो एक ब्राउजर है ना यार, गूगल क्रोम पे हम लोग जाके नहीं 36 चीजें सर्च कर देते हैं, तो ये तो वही है ना। लाइनक्स, यूनिक्स, एमएस विंडोज, ये सब तो ऑपरेटिंग सिस्टम है, है कि नहीं है, ठीक है ना। चलो दूसरा क्वेश्चन, जड़त्व का गुण, प्रॉपर्टीज ऑफ इनर्शिया, किसी किसी वस्तु में होता है, हर वस्तु में आपको जड़त्व का गुण मिलेगा किसी। अच्छा जड़त्व का गुण है क्या?
आप कोई सामान टेबल पे रख दीजिए और ये जो सामान है ये तब तक भाई साहब नहीं हिलेंगे जब तक कि उन पे एक्सटर्नल फोर्स एग्जर्ट न किया जाए। कोई सामान तुम टेबल पे रख दो, क्या वो हिल जाएगा बिना किसी एक्सटर्नल फोर्स के, आंधी तूफान या मानव एफर्ट के अलावा या नेचुरल या ह्यूमन मेड एफर्ट के द्वारा? नहीं ना। तो इसका मतलब है ना मेरे दोस्त कि जड़त्व का गुण सभी चीजों में प्रेजेंट होगा, एवरीथिंग कंटेन्स, प्रत्येक वस्तु में जड़त्व का गुण होगा। बताओ सही है कि नहीं? हुँ? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु संघ मोलस्का का है? देखो ऐसा क्वेश्चन जो आपके क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल किंगडम और प्लांट किंगडम आता है ना, एक क्वेश्चन उससे आता है। और कटल फिश जो है दोस्त वो संघ मोलस्का से बिलोंग करती है। नेक्स्ट, अमीबा को संघ प्रोटोजोआ में रखा गया है, उसका कारण क्या है? भाई अमीबा को संघ प्रोटोजोआ में रखे जाने का कारण है एक कोश की संरचना, यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर, ठीक है ना, यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर। नेक्स्ट, समूचे वैश्विक उस, उष्मा मापन के लिए, उष्मापन, हिंदी से नहीं क्लियर हुआ, चलो इंग्लिश पे चल, चले जाते हैं। Which green gas contributes most to global warming? जरा बताओ मोस्ट टू ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन सा इनमें ज्यादा कंट्रीब्यूट करती है? तो भैया इसमें सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करती है कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट, व्यापारिक कार्क किसकी छाल से प्राप्त किया जाता है? व्यापारिक कार्क जो होता है दोस्त, सी ए आर सी के बार्क नहीं, यहां पे कार्क होना चाहिए था, ठीक है ना। व्यापारिक कार्क जो कमर्शियल कार्क होता है, हम लोग किससे, फ्रॉम हुज, तो भैया हम किससे प्राप्त करते हैं? तो क्वेसर कोएस सुबर, ठीक है ना, ये शब्द याद रखना, क्वेरकस सुबर से, ठीक है ना। नेक्स्ट, अनुप्रस्थ तरंगों में दो क्रमागत गर्तों के मध्य की दूरी होती है। आज के क्वेश्चन कुछ ही लोग से बन पा रहे होंगे क्योंकि लगातार कुछ ऐसे क्वेश्चन से आपका सामना हो रहा है जो कि आप सोचे भी नहीं थे। The distance between two successive throws in transverse wave is, ठीक है ना, तो भैया इन दैट इज वेवलेंथ, ठीक है ना, एक आपके zoom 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 that is like wavelength, ठीक है, तो तरंग दैर्ध्य, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूना पैक्ट किससे संबंधित है? बताओ पूना पैक्ट किससे संबंधित है? देखो पूना पैक्ट हुआ तो 1932 में था, ठीक है ना, और ये माननीय गांधी जी और हमारे माननीय भीमराव अंबेडकर जी के बीच में हुआ था, दोनों सम्मानित पर्सन गांधी जी और अंबेडकर जी। और इस पूना पैक्ट के जरिए दोस्तों ये मेन प्रभाव जो संबंधित था ये दलित वर्ग से था, क्योंकि इस समय कम्युनल अवार्ड की देश में चर्चा चल रही थी और ये इंग्लैंड के प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड की देन थी, ठीक है ना, कम्युनल अवार्ड को लेकर के ये सब कुछ हुआ था। और एक बात याद रखना, गांधी जी की जगह इस पैक्ट पे साइन करने वाले व्यक्ति का नाम था मदन मोहन मालवीय जी, ठीक है ना, मदन मोहन मालवीय जी, इन्होंने साइन किया था पूना पैक्ट के ऊपर गांधी जी के बिहाफ पे।
अगला, भारत में थोरियम के प्रमुख स्रोत मोंजाइट बालू किस राज्य में पाया जाता है? और आपको यह भी बता दें, ये जो मैंने आपके लिए क्वेश्चंस लाए हैं, मैंने group d प्लस ntpc के क्वेश्चंस को मिक्स कर दिया और फिर मैंने देखा कि क्या कॉम्बिनेशन, क्या खिचड़ी पकड़ के पक करके बाहर आती है। बताइए, भारत में थोरियम के प्रमुख स्रोत मोंजाइट बालू, भाई मोंजाइट बालू सबसे ज्यादा पाया जाता है आपके केरल में, ठीक है ना, समुद्र के किनारे। नेक्स्ट, ब्याज की वह दर जिस पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों को शॉर्ट टर्म के लिए उधार देता है या फिर आपके फंड्स देता है, उसे क्या कहते हैं? अल्पावधि कोष उधार देता है भाई, उसे हम कहते हैं, जो शॉर्ट टर्म के लिए होता है उसे हम कहते हैं रेपो रेट, ठीक है ना। और रिवर्स रेपो रेट तो बैंक वाले आरबीआई के पास, बैंक रेट तो मिनिमम है, उससे नीचे जा ही नहीं सकता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉपर का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क कौन सा है? What is the most important ore of copper? देखो ओर किसी का भी पूछता रहता है, कॉपर का सबसे मोर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कॉपर पायराइट। जैसे आप कभी कभी पढ़ो यूरेनियम का, यूरेनियम का पिच ब्लेंड है, आप लोहा का पढ़ो तो हेमाटाइट, मैग्नेटाइट, आयरन पायराइट। आप आ, इसका सोडियम का पढ़ो तो सोडियम का बोरेक्स होता है, कॉमन सॉल्ट होता है, ठीक है, ट्रोना होता है, ये सब क्या है? और हैं। जैसे आपके सोडियम का आप पढ़ोगे, ये आपके मैंने बोरेक्स वगैरह जो नाम लिया है, ये सब सोडियम के ओर है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरेनियम क्या है? यूरेनियम अल्काइल मेटल है, नॉन मेटल है, परमानेंट एलिमेंट है या ट्रांजिशन मेटल के अंतर्गत आता है? भाई यूरेनियम एक क्या है? ट्रांजिशन मेटल के अंतर्गत आता है और बड़ी ही महंगी होती है यूरेनियम। यूरेनियम से ही हम अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को संचालित करते हैं। अब यूरेनियम की जगह भारत में थोरियम का सबसे बड़ा स्रोत है विश्व में, तो भारत ने थोरियम से यूरेनियम बनाने की प्रक्रिया और उसके बाद अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को रन कराने की प्रक्रिया शुरू की है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस शहर में उत्तर दक्षिण गलियारा, ठीक है ना, north south corridor and east west corridor meet, पश्चिम गलियारा आपस में मिलते हैं, मतलब चारों कॉरिडोर आपस में मिल जाते हैं, सीधी सी बात तो इतनी है, ठीक है ना। बताइए किरण कुमारी जी, चारों कॉरिडोर कहां पे जाकर के आपस में मिल जाते हैं, ठीक है। अच्छा, आप सिलसिला शुरू करते हैं पंद्रह क्वेश्चन के बाद थोड़ा सा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की भी। तो भैया झांसी, ठीक है ना, भारत के उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम सारे कॉरिडोर मिल जाते हैं झांसी में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर मानव कहा जाता है? कंप्यूटर ह्यूमन किसे कहा जाता है? भाई ऑप्शन ऐसे दोगे तो कोई भी बता देगा, शकुंतला देवी जी, ठीक है ना, लाला लाजपत राय, महात्मा गांधी, राजेंद्र प्रसाद, इनको थोड़ी कहेंगे कंप्यूटर ह्यूमन, ठीक है।
श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? जाहिर सी बात है वर्गीज कुरियन जी ने लाया था, दुग्ध उत्पादन से संबंधित है और इन्हें अमूल का जन्मदाता माना जाता है। अमूल का फुल फॉर्म भी पूछता है तो आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड, ठीक है ना। हर राज्य का अपना कुछ लोकल स्तर पे दूध फैक्ट्रियां होती हैं, सहकारी समितियां होती हैं। सहकारी समिति हमारे संविधान के पार्ट नाइन बी में आता है, जैसे ओमफेड उड़ीसा में, पराग उत्तर प्रदेश में, सांची मध्य प्रदेश में, मदर डेयरी दिल्ली में, सरस राजस्थान में। तो ये दूध के पैकेट्स के ऊपर जो वहां की सहकारी समितियां हैं उनके ऊपर लिखे हुए नाम है। ओवरऑल नेक्स्ट क्वेश्चन पे एग्जाम डेट आया है, क्या करें? अरे उत्तम तो एग्जाम दो मेरे भाई, पांचवें स्टेज में आया है तो एग्जाम दो। अब यहां से शुरू होगा वो खेल जो हम लोग रोज खेलते हैं, एक क्वेश्चन के साथ पांच क्वेश्चन। किस संविधान संशोधन द्वारा संपत्ति के मौलिक अधिकार को समाप्त कर दिया गया? सर देखिए, इसको मौलिक अधिकार से समाप्त करके हम लोग इसको लीगल राइट बना दिए और ले जाकर के जोड़े 300 ए में। और सर ये था चौवालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति का अधिकार समाप्त हुआ। सर आर्टिकल जो 31 है ये भी हमारे संविधान से डिलीट है। क्यों? क्योंकि इसमें भी संपत्ति के अधिकार से रिलेटेड ही बात किया गया था। आर्टिकल 19 में तो है ही, आर्टिकल 31 में भी संपत्ति के अधिकार की बात थी जो कि डिलीट कर दी गई और उसको संपत्ति के अधिकार को फंडामेंटल राइट की जगह लीगल राइट 300 ए में बना दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सिविल सेवा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? बताओ जरा, सिविल सेवा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? अच्छा, जाहिर सी बात है भाई, सिविल सेवा का जन्मदाता लॉर्ड कॉर्नवालिस है, ठीक है ना, लॉर्ड कॉर्नवालिस है। अब यहां पे आपको देखो लॉर्ड मेयो से एक इंपॉर्टेंट बात याद रखना, प्रथम जनगणना, लेकिन प्रथम कौन सी? इरेगुलर, इरेगुलर सेंसस, ठीक है ना, जनगणना। मैं आई इसीलिए लिख दिया हूं, प्रथम इसी के समय हुई थी। वेलेजली से एक पॉइंट याद रखना मेरे भाई कि इसी ने टीपू सुल्तान की हत्या की थी 1799 में, आपके क्या बोलते हैं श्रीरंगपट्टनम के युद्ध में, ठीक है ना। ये दो थोड़े से इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड हेस्टिंग्स से उतना क्वेश्चन नहीं आता, लेकिन कार्नवालिस से कार्नवालिस कोड पूछता है, इनाम कमीशन बोलता पूछता है कि इनाम कमीशन किसके समय बना था, तो इनाम कमीशन भी लॉर्ड कार्नवालिस के ही समय बना था। इनाम एक अंग्रेज का नाम था, उसमें एक कमेटी बनी थी। नेक्स्ट, इंडिका किसकी रचना है? इंडिका किसकी रचना है? चलिए बताइए, इंडिका दोस्तों किसकी रचना है? यार इंडिका रचना है मेगस्थनीज की। किसकी है? मेगस्थनीज की। मेगस्थनीज की रचना है। सर ये किसके दरबार में था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में था। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन सा धर्म स्वीकार कर लिया था? तो सभी को याद होगा कि जैन धर्म स्वीकार किया था। जैन धर्म इसने किसके द्वारा स्वीकार किया था? तो सर आपके भद्रबाहु, भद्रबाहु नामक जैन संत के प्रभाव में आकर स्वीकार किया था। चंद्रगुप्त मौर्य ने दोस्तों 500 हाथी का उपहार किसको दिया था?
तो सर सेल्यूकस निकेटर को दिया था। सेल्यूकस निकेटर से इसने युद्ध के बाद, जो कि 305 बीसी में हुआ था, चंद्रगुप्त मौर्य ने काबुल, कंधार, मकरान और हेरात, ये चार प्रांत as a compensation of war, युद्ध के हर्जाने के रूप में ले लिया था। ठीक है ना मेरे भाई। चलो अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। तो सर इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हुआ? भैया राइट आंसर एकदम क्लियर है, मेगास्थनीज। नेक्स्ट, भारत का सर्वोच्च, आज मैं लास्ट में आपको 15 करंट अफेयर के क्वेश्चंस पढ़ाऊंगा, 15 करंट अफेयर, और इन पे बड़ा डिटेल में बात होगी, लास्ट तक बने रहना, क्योंकि आप लोग करंट अफेयर बहुत पढ़ते हो, सुबह से लेकर शाम तक कई लेक्चर ले लेते हो। आज मैं जो करंट अफेयर पूछूंगा, देखता हूं उसमें आपकी एक्यूरेसी और फ्रीक्वेंसी कितनी है, तो वो आएगा 25वें क्वेश्चन के बाद। भारत का सर्वोच्च शांतिकालीन शौर्य पुरस्कार कौन सा है? सर बच्चा बच्चा जानता है, शांतिकालीन सर्वोच्च सैन्य पुरस्कार है आपका शौर्य पुरस्कार अशोक चक्र, ठीक है ना, अशोक चक्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी थर्मस में पानी लेकर उसे हिलाया जाए, ठीक है सर, कहीं थर्मस होता तो हिला देते यार, तो पानी कुछ गर्म हो जाता है, इस क्रिया में होता क्या है? Water is work down, water got heat, both answer are wrong, both answer are correct. बताओ कि किसी थर्मस में पानी लेकर के थोड़ा उसे सेक कर दो तो पानी कुछ गर्म हो जाता है, काहे गर्म हो जाता है इन दिस एक्शन? बताइए भैया, पानी इसलिए गर्म हो जाता है sir, water is work down, पानी क्या हो जाता है, पानी वर्किंग में आ जाता है, मोशन में आ जाता है, ठीक है ना, इसलिए ऐसा होता है, ठीक है। अब चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। अच्छा, बहुत सारे दोस्त जुड़े, अब उनमें से दो लोग का मैं कमेंट देख पा रहा हूं कि सर आज आपका बैकग्राउंड क्या है। भैया बैकग्राउंड इसलिए ऐसा है क्योंकि आज मैंने थोड़ा सा जो टेक्निकल पार्ट है वो सॉल्व नहीं कर पाया, मैं थोड़ा लाइट वाइट का इशू आ गया तो मैंने कर दिया। तो अब जो मैं दिख रहा हूं यही मैं ओरिजिनल हूं, देख लो, मतलब जो चेहरे पे लाइट है या बात है ना, यही मैं ओरिजिनल हूं। कभी-कभी ऐसा भी अवसर मिलना चाहिए ना कि लोगों की सच्चाई भी सामने आनी चाहिए। तो जो हूं मैं यही हूं जो आपको आज दिख रहा हूं, ठीक है ना। तो ये मेरी सच्चाई आपके सामने आ रही है, ठीक है ना, विदाउट लाइट विदाउट कैमरे वाली सच्चाई, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन, सामान्यतया कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? बताओ जरा, सामान्यतः कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? सिर्फ इतना सा आपके सामने क्वेश्चन है, ठीक है ना। सामान्यतः कार्बन के, अ, की संयोजकता, भैया यदि हम लोग पान, अ, संयोजकता की बात करें तो कार्बन 4 होता है, ठीक है ना। कार्बन की संयोजकता वैलेंसी कितनी होती है? 4 होती है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान द्वारा कितनी भाषाओं को अनुसूचित भाषा का दर्जा दिया गया है? अनुसूचित भाषा, शेड्यूल्ड लैंग्वेज। अच्छा ये इंग्लिश वाले से इसको लो भाई, शेड्यूल्ड लैंग्वेज का दर्जा दिया गया है भैया। टोटल अब हमारी 22 हैं, लेकिन जब संविधान हम लोग को मिला था तो 14, ठीक है ना। जब संविधान मिला था आ, तो चौदह, ठीक है ना, जब संविधान मिला था तो कितने थे? चौदह भाषाएं थी। अब फिर बाद में उनमें जुड़ती रही, बानवेवां संविधान संशोधन के द्वारा चार और जुड़ी, अट्ठारह से बाईस हो गई। तो ये है। नेक्स्ट, राज्य सूची में कितने विषयों को सम्मिलित किया गया है? स्टेट लिस्ट में एक यूनियन लिस्ट होता है, एक स्टेट लिस्ट होता है, एक कॉन्करेंट लिस्ट होता है। कॉन्करेंट लिस्ट को, जिसे हम समवर्ती सूची भी कहते हैं, हम लोगों ने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से अपने संविधान में शामिल किया है। अब यहां पे क्वेश्चन ये उठता है कि कॉन्करेंट लिस्ट, तो भैया सी ऑप्शन बासठ, ठीक है ना, राज्य सूची। मैं पहले ही कह रहा हूं पच्चीसवें क्वेश्चन के बाद करंट अफेयर, और ये ऐसा करंट अफेयर होगा जो पूरे 2020 से लेके 2021 के टिल डेट तक को कवर करेगा। 15 क्वेश्चन में ही आपसे बहुत सारी इंफॉर्मेशन मैं शेयर कर लूंगा, ठीक है ना। बासठ। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अवार्ड खेल प्रशिक्षकों को दिया जाता है? बताओ कौन सा अवार्ड खेल प्रशिक्षकों को दिया जाएगा? खालिया जी लिख रहे हैं कि हाँ सर आपकी शादी हो जाएगी, आप मस्त दिख रहे हो। देखो यार मजाक है, डरो मत। तो ठीक है खालिया, तुम भी शादी कर लो और दो चार शादियां मतलब करके फिर हमको बताना कि शादी का अनुभव क्या है। तो जितने हमारे दोस्त हैं सब शादी कर लेंगे, ठीक है ना, बारी बारी से सभी की शादी करवाया जाएगा, उसके बाद बात किया जाएगा। तो बताओ तो खेल प्रशिक्षकों को दिया जाता है, खेल प्रशिक्षकों को दिया जाता है द्रोणाचार्य अवार्ड, ठीक है ना, द्रोणाचार्य जी। नेक्स्ट, कथकली किस राज्य की नृत्य शैली है? बताइए कथकली किस राज्य की नृत्य शैली है? मणिपुर, पंजाब या फिर आपके कहां की नृत्य शैली है, इतना बताइए, ठीक है ना। कथकली किस राज्य की नृत्य शैली है, ठीक है, बताओ। और अब मैं सोच रहा हूं कि क्यों ना शुरू कर दिया जाए करंट अफेयर का सेक्शन, ठीक है ना, अफेयर का नहीं करंट अफेयर का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी। अच्छा किसी से पूछो तुम्हारा करंट अफेयर क्या चल रहा है, और अगर वो नाम ले ले ए बी सी से चल रहा है तो समझ लो भाई साहब कितने बड़े वाले हैं। और ये इंजीनियरिंग के टाइम हम लोग के दोस्तों में होता था, कभी बात हो जाए और कोई बोलते तुम्हारा करंट अफेयर क्या चल रहा है, तो उस समय करंट अफेयर बिल्कुल नहीं होता था कि किसका इंडेक्स कौन सा चल रहा है, किसको मानव साहित्य अवार्ड मिला है। उस समय करंट अफेयर अपने अफेयर में ही हुआ करता था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है? केरल। शुरुआत करें अब करंट अफेयर की। लो पहला क्वेश्चन, अग्नि सुरक्षा प्रमाणन, which the first state in the country to modernise the fire safety certification process. पहला राज्य जिसने अग्नि सुरक्षा प्रमाणन प्रक्रिया का आधुनिकीकरण किया है, बताओ इसका क्या आंसर होगा? आधुनिकीकरण किया है, ये आपको बताना है। अब यहीं पे पांच क्वेश्चन आपसे मैं करूंगा क्योंकि हर एक क्वेश्चन में पांच क्वेश्चन शामिल होगा, ठीक है ना। आपसे मेरा एक क्वेश्चन है, जैसे क्रिकेट द्रोण, क्रिकेट द्रोण नाम की किताब किसने लिखी है? अब यहां पे मैं ऑथर और बुक की बात कर दूंगा। क्रिकेट द्रोण नाम की किताब किसने लिखी है? द थर्ड पिलर, ठीक है ना, द थर्ड पिलर ये किसने लिखा है? द थर्ड पिलर किसने लिखा है? उसके अलावा दोस्त एक किताब है the city and the sea, the city and the sea, the city and the sea, ये किताब किसने लिखा है? उसके अलावा एक है मेले बुझे को गांधी, ठीक है ना, मेले बुझे को, ठीक है ना, कई लोग नाम नहीं सुने होंगे लेकिन आंसर तो करना पड़ेगा। मेले बुझे को गांधी, ये किताब किसने लिखा है? आंसर करके बताइए। देखो पहले तो क्वेश्चन का आंसर हो जाए तो सर क्वेश्चन का आंसर है गुजरात, बहुत अच्छा। मेले बुझे को गांधी विद्या देवी भंडारी, विद्या देवी भंडारी जी ने लिखा है। उसके बाद the city and the sea Rajkamal Jha ji ने लिखा है, राजकमल झा। आप एनालिसिस करिए, आपको याद है कि नहीं। और दोस्त यदि हम लोग क्रिकेट दौड़ की बात करें तो जतिन परपांजे, जे परा प, परांजपे, जे परांजपे ने लिखा है। इनका साथ दिया है आनंद बसु ने, ए बसु ने इनका साथ दिया है। और दोस्त आपके द थर्ड पिलर की बात करें तो रघुराम जी राजन ने लिखा है, the third pillar Raghuram ji Rajan, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या आप जानते हैं दिसंबर 2020 में कौन सा देश चाँद पर राष्ट्रीय झंडा फहराने वाला विश्व का दूसरा देश बन गया है? अब बताइए कौन सा देश चाँद पर झंडा फहराने वाला विश्व का दूसरा देश बन गया है, ये आप हमें बताइए, ठीक है ना, बताइए बताइए। अच्छा अच्छा, पिक्चर तो तुम लोग देखते होगे ना निश्चित तौर पे, तो 2020 में, 2020 में कुछ पिक्चर से रिलेटेड, जैसे तिहत्तरवां आपको बाफ्टा अवार्ड दिया गया होगा, ठीक है ना, तिहत्तरवां बाफ्टा अवार्ड ये किस मूवी को 2020 में दिया गया है? साथ ही साथ दोस्त 62 नंबर का ग्रैमी अवार्ड दिया गया है। और याद रखना कभी-कभी आपसे सिर्फ नंबर पूछ देता है। 62 नंबर का ग्रैमी अवार्ड दिया गया है 2020 में, किस पिक्चर को बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया है? बस यही दो बताइए, ग्रैमी अवार्ड और बाफ्टा अवार्ड, दो बताओ, बताइए बताइए। सर देखिए अगर आउट, पहले तुम लोग बताओ उसके बाद में बताता हूं। बाफ्टा अवार्ड याद रखना एक मूवी है जिसका नाम ही है 1917, ठीक है ना, 1917 को तिहत्तरवां बाफ्टा अवार्ड दिया गया है। यदि सर हम लोग ग्रैमी अवार्ड की बात करें तो ग्रैमी लॉस एंजलिस में 2019 में आयोजित किया गया था, इसका 10 फरवरी 2019 को, और उसमें ये जो बासठवां ग्रैमी अवार्ड दिया गया है दोस्त, ये किसको दिया गया है ये आपको बताना, मैं आप सभी के कमेंट देख रहा हूं, ठीक है ना। एल्बम ऑफ द ईयर का अवार्ड, उस गायिका का नाम आपसे पूछ सकता है, व्हेन वी फॉल अस्लीप, ठीक है ना। वैसे गाना कौन सा है, व्हेन वी फॉल, ठीक है ना, व्हेन वी फॉल अस्लीप, ठीक है ना, व्हेन वी फॉल अस्लीप, इस गाने को दिया गया है। और इसको लिखने वाली कौन है, गाने वाली कौन है, उनका नाम है भैया बिली इलिस, बिली इलिस, ठीक है ना, इस गाने को दिया गया है। और चाँद पे झंडा फहराने वाला दूसरा भैया चाइना बन गया है, ठीक है ना। नेक्स्ट, 9 नवंबर 2020 को केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान में भारतीय ज्ञान प्रणाली के लिए उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? बताइएगा किस भारतीय को ये दिया जा रहा है, कहां पे, मतलब किस आईआईटी में? बहुत आसान सा क्वेश्चन है, सोच समझ के दोगे तो आंसर दे दोगे, ठीक है ना। बताइए इसका क्या आंसर होगा? तो सर इसका आंसर तो हो जाएगा सी ऑप्शन, आईआईटी खड़गपुर। लेकिन क्या आप बता सकते हैं अम्मा मिनी क्लिनिक, ये अम्मा मिनी क्लिनिक, थोड़ा दिमाग पे जोर दोगे तो आंसर निकलेगा। क्लिनिक, इसकी शुरुआत कब की गई है, किस महीने में? नवंबर में, चलो ऑप्शन दे दे रहा हूं, नवंबर में, दिसंबर में, या फिर आपके जनवरी में। और ये जनवरी 2021 है, ये दिसंबर 2020 है, ये नवंबर 2020 है, या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these. बताओ जरा, अम्मा मिनी क्लिनिक, मैं बताऊं, अम्मा मिनी क्लिनिक का शुरुआत किया गया है तमिलनाडु में, और इसकी शुरुआत की गई, एक बार आपके कमेंट पहले मैं देखूंगा, इसकी शुरुआत की गई है दोस्त 14 दिसंबर 2020 को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवंबर 2020 में किस देश ने कोरोना वायरस महामारी का हवाला देते हुए वैध वीजा धारकों और आवासीय परमिट वाले भारतीय नागरिकों को अस्थायी तौर पे प्रवेश नहीं देने का निर्णय किया है? मतलब आज से तीन महीना पहले की घटना, वो देश कोई और नहीं आपके चाइना था, ठीक है ना। ये तो करेगा ही करेगा, ऐसी ये हिमाकत करता है, ठीक है। नेक्स्ट, आपको बताना है कि नवंबर 2020 में कौन सा देश औपचारिक रूप से पेरिस जलवायु समझौते से बाहर निकलने वाला पहला देश बन गया? देखो इन्वायरमेंट या क्लाइमेट से रिलेटेड एक क्वेश्चन पेपर में रहना ही रहना है, तो याद रखना दोस्त, वो कौन बना है? अमेरिका। ये डब्ल्यू एच ओ से भी अपने संबंधों को, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से भी अपने संबंधों को अलग कर दिया है, ठीक है ना, और पेरिस जलवायु समझौते से भी अपने आप को अलग कर लिया है, तो इसने ऐसा किया है, ये बात याद रखिएगा। नेक्स्ट, अक्टूबर 2020 में श्रम और रोजगार मंत्रालय ने औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष 2001 से बढ़ाकर क्या कर दिया है? भाई आजकल यही तो मुद्दे, रोजगार ही तो आजकल चर्चा में है। बताओ उसका नाम क्या कर दिया गया है 2001 से बढ़ाकर, ठीक है ना, बताइए बताइए क्या कर दिया गया है 2001 से बढ़ाकर उसका नाम क्या कर दिया गया? सिर्फ इतनी सा क्वेश्चन है, आप अगर बता सके तो मजा आ जाए, नहीं बता पाएंगे तो और मजा आएगा, और क्या करेंगे, ठीक है ना। बताइए इसका क्या आंसर है। सर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सी 2016, ठीक है ना, 2016 कर दिया गया। नेक्स्ट, देश का पहला Trendwell real time based mental index कौन सा है? What is the country's first trend based real time based mental index, ठीक है ना, बेस्ड मेंटल इंडेक्स। आपको बताना है दोस्त कि एक सौ आठवीं, एक सौ आठवीं भारतीय मतलब इंडियन विज्ञान science congress, Indian science congress, भारतीय विज्ञान कांग्रेस का 2022 में आयोजन कहां पे किया जाएगा? 108वीं इंडियन साइंस कांग्रेस का आयोजन कहां किया जाएगा 2022 में? आपको यह बताना है 2022 वाला कहां पे होगा। तो दोस्तों याद रखिएगा ये होगा पुणे महाराष्ट्र में, पुणे महाराष्ट्र में होगा, सिम्बोसिस इंटरनेशनल डीम्ड यूनिवर्सिटी में होगा। और इस बार का जो थीम रहेगा 108वें आईएससी 2022 के बैठक का, वो क्या रहेगा? महिला सशक्तिकरण के साथ, मतलब वुमेन इंपावरमेंट के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी, ठीक है ना। और इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा दोस्त? बी ऑप्शन, मेटलेडेक्स, ठीक है ना, मेटलेडेक्स, इसका M E T L D E X. Next question, Japan सरकार ने किस वर्ष तक शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है? बताइए सर। सुबह तो आपको, हाँ तो भैया आ, सर सुबह तो आपको सर्दी जुकाम, यह क्लास रिपीटेड लग रही है। नहीं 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 नहीं, सुबह सर्दी जुकाम हो रही थी, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं शाम को सही नहीं हो सकता या रिलैक्स नहीं हो सकता। तो I am relaxed तो ठीक है। तो जब रिलैक्स रहो तब तो पूरी अपनी एनर्जी लगा सकते हो, तो वही मैं भी लगाने की कोशिश कर रहा हूं कि अभी रिलैक्स हूं तो पूरी एनर्जी लगा दूं। चलिए बताइए इसका क्या आंसर होगा, बताओ बताओ इसका आंसर क्या होगा, ठीक है ना, बताओ क्या इसका आंसर होगा, सही आंसर इसका क्या होगा? तो भाई इसका राइट आंसर है आपके ए ऑप्शन 2050, शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है 2050 तक, ठीक है। नेक्स्ट, विश्व का सबसे बड़ा ग्रीनफील्ड जिंक स्मेल्टर किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? ठीक है ना, विश्व का सबसे बड़ा जिंक फील्ड, जिंक फील्ड स्मेल्टर किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? बताइएगा इसका क्या आंसर होगा, ठीक है, बताओ बताओ इसका क्या आंसर होगा। भाई इसका जो राइट आंसर है वो है आपके ए, गुजरात। यार तुम लोग के मैं कमेंट जो देख पा रहा हूं, मतलब कि आ, उससे बहुत ज्यादा आप लोग तेजी से आंसर नहीं कर रहे हो, क्या मतलब आंसर नहीं बन रहा है, या फिर जैसे कि अब ये लगातार आप लोगों के आंसर जो आ रहे हैं उसमें मतलब समझ में नहीं आ रहा है, कुछ दिक्कत है क्या? चलो अगले क्वेश्चन से ऐसा ना हो, कोशिश करना। अक्टूबर 2020 में किस बैंक ने व्हाट्सएप पर अपनी बैंकिंग सेवाएं शुरू की है? बताओ, अक्टूबर 2020 में व्हाट्सएप पे अपनी आ, बैंकिंग सेवाएं, अच्छा बताओ जरा। 22वां राष्ट्रमंडल खेल कॉमनवेल्थ गेम होगा, ठीक है ना, राष्ट्रमंडल खेल, इसका आयोजन जो कि 2022 वाला है, 22वां राष्ट्रमंडल खेल 2022 वाला कहां आयोजित होगा? बताओ, जगह बताना है। 22वां राष्ट्रमंडल खेल 2022, सर सभी को पता है बर्मिंघम में होगा। और ये बर्मिंघम कहां पड़ता है सर? तो सर ये पड़ता है ब्रिटेन में। बर्मिंघम कहां पड़ता है? तो सर ये पड़ता है ब्रिटेन में। अगर इसी तरीके से मैं आपसे पूछूं कि आईसीसी वर्ल्ड कप होने वाला है। पहले तो ये जानो मैं किसकी बात कर रहा हूं। आईसीसी का वर्ल्ड कप जो कि 2022 में होने वाला है, महिला वाला, ठीक है ना। और जो है क्या दोस्तों, क्रिकेट विश्व कप है। आईसीसी का जो वर्ल्ड कप है महिला वाला 2022 में कहां पे होगा? एक दिवसीय, ठीक है ना, वनडे है, ये भी बता दे रहा हूं, वनडे। जो महिला वनडे है वर्ल्ड कप 2022 आईसीसी का किस देश में आयोजित होगा? याद रखना न्यूजीलैंड में होगा, ठीक है ना, न्यूजीलैंड में होगा। और इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? आईडीबीआई, ठीक है ना, आईडीबीआई, ठीक है। नेक्स्ट, अक्टूबर 2020 में किस राज्य सरकार ने सरकारी नौकरियों में महिलाओं के लिए 33% आरक्षण की मंजूरी दे दी है? बताओ किस सरकार ने 33% आरक्षण की मंजूरी दी है? अगर याद हो तो बताइए सभी जुड़ करके, कौन सी ऐसी राज्य सरकार है? उड़ीसा, राजस्थान, पंजाब या हरियाणा, कौन सी राज्य सरकार है बताओ। अच्छा, इस बार सभी लोगों को याद होगा एक प्राइज दिया जाता है JCB, JCB prize for literature, ये दिया जाता है जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर, ठीक है ना। तो मेरा आपसे ये क्वेश्चन है, लिटरेचर ये 2020 का किसे दिया गया है? जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर 2020 का किसे दिया गया है? और अगर आपको याद हो तो इनकी मैं किताब का यहां पे नाम लिख दे रहा हूं, इनकी जो किताब है वो मैं यहां पे लिख दे रहा हूं, आपको बस इतना बताना है कि ये किनकी किताब है। भैया याद रखना ये है एस हरीश की, और एस हरीश को ही मिला है आपके क्या, जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर 2020, ठीक है ना, 2020 इन्हीं को मिला है। अच्छा, इसी तरीके का एक प्राइज है इकतालीसवां, पहले तो ये जान लो, सरला देवी पुरस्कार, इकतालीसवां सरला पुरस्कार ये किस व्यक्ति को मिला है? कई लोग नाम नहीं सुने होंगे सरला पुरस्कार, तो भैया बहुत बड़े ओडिया कवि हुआ करते हैं नित्यानंद नायक। कौन हुआ करते हैं? नित्यानंद नायक। और नित्यानंद नायक जी को उनकी एक रचना है नाथीबा, उनकी रचना है नाथीबा, हालांकि उसका पूरा नाम है सेतेबे, सेतेबे लाकू नाथीबा, ठीक है ना, सेतेबे नातीबा, ठीक है ना, उनकी बुक है सेतेबे लाकू नाथीबा, उसके लिए मिला है। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है पंजाब, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है पंजाब। नेक्स्ट, दिसंबर 2020 में डिक्शनरी डॉट कॉम और मरियम वेबस्टर ने किस शब्द को 2020 का वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है? ठीक है ना, वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है, यह आपको बताना है। बताइए किसको वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया गया है, यह आपको बताइए, ठीक है ना। वर्ड ऑफ द ईयर बहुत ही आसान क्वेश्चन शायद मुझे लगता है कि रहेगा और आप इसको कर भी लोगे, ठीक है ना। अच्छा, बहुत सारे इंडेक्स जारी होते हैं ना, जैसे डेमोक्रेसी इंडेक्स जारी होता है, तो क्या आप बता सकते हो दोस्त कि लोकतंत्र, भारत में तो लोकतंत्र की बड़ी धूम रहती है, लोकतंत्र सूचकांक में भारत का स्थान कितना है लोकतंत्र सूचकांक में? उसी तरीके से क्या आप बता सकते हैं अभी ईयर भी लिख दे रहा हूं, ये सब 2020 के पूछ रहा हूं। मानव विकास सूचकांक में भारत का स्थान कितना है, ठीक है ना। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2020 में भारत का स्थान कितना है, ठीक है ना। World giving index, world giving index, इसमें गिविंग, ठीक है ना, वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स, इसमें भारत का स्थान कितना है। और सब दो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स मैं 2019 वाला पूछ रहा हूं क्योंकि 20 वाला अभी तक जारी ही नहीं हुआ है, ठीक है ना, 20 वाला अभी जारी ही नहीं हुआ है। तो भैया वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में भारत बयासीवें स्थान पे है। यदि मानव विकास सूचकांक की बात करें तो भारत 131वें स्थान पे है। पहले पे कौन है? तो नॉर्वे है सर। लोकतंत्र में भारत की बात करें तो इक्यावन रुपया नगद के साथ भारत इक्यावनवें स्थान पे है और इसमें नॉर्वे ही पहले पे है। लोकतंत्र सूचकांक में नॉर्वे पहले पे है, मानव विकास सूचकांक में आपके नॉर्वे पहले पे है, वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में दोस्तों यूएसए पहले पे है, ठीक है ना। और जो वर्ड है 2020 का वो है आपके पैंडेमिक, ठीक है ना। पैंडेमिक वर्ड को डिक्शनरी डॉट कॉम और मरियम वेबस्टर ने क्या घोषित किया है, 2020 का वर्ल्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित रमईपुर गांव में 5,850 करोड़ रुपए के निवेश से मेगा लेदर पार्क स्थापित किया जाएगा? बताइए, मेगा लेदर पार्क कहां स्थापित किया जाएगा इतने पैसे लगा करके, ठीक है ना। नहीं नहीं नहीं, 2020 वाला देख लेना। आ, कौन आपके आ, मेरे दोस्त कौन से हैं, आ, आ, क्या हैं, यूनिवर्सिटी पेंडेमिक मरियम, हाँ हाँ सभी का अलग है, सही कह रहे हो कीनू, ठीक है ना। इसका राइट आंसर है ए, कानपुर, ठीक है ना, कानपुर इसका राइट आंसर है, ठीक है। अच्छा, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आने जा रहा है और जरा उसका आंसर करिएगा। नेक्स्ट, दिसंबर 2020 में किस राज्य में किसानों की आय को दुगना करने हेतु एक विशेष कार्यक्रम किसान कल्याण मिशन शुरू किया गया है? किसान कल्याण मिशन शुरू किया गया है, ठीक है ना। बताओ, हरियाणा या फिर आपके मध्य प्रदेश या पंजाब या उत्तर प्रदेश, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश आनंदीबेन पटेल जी, सही बात है कि नहीं, राज्यपाल वहीं के हैं ना। और अगर दोस्त हम लोग किसकी बात कर लें आपके मध्य प्रदेश, तो आनंदीबेन पटेल जी, दोनों जगह ही अब मध्य प्रदेश का उनके पास अतिरिक्त कार्यभार भी है। और अगर दोस्त हम लोग इसकी बात कर लें आपके किसकी, पंजाब की, तो वीपी सिंह बदनौर, ठीक है ना, ये वहां के गवर्नर हैं वीपी सिंह बदनौर। तो जरा वो तो मैं राज्यपालों का नाम ले ले रहा हूं, मेन तो मेरा आपके कमेंट सेक्शन पे निगाह है। तो अरुण जी, कीनू जी, आ, बेबी जी, जनदीप जी, योगी जी, जयराम जी, आंसर करिए। अच्छा, जयराम ठाकुर आपके मुख्यमंत्री भी है ना वहां के हिमाचल प्रदेश के, और देखो यहां एक स्टूडेंट भी है, तो खैर इसका ऑप्शन डी सही है, उत्तर प्रदेश, ठीक है ना। नेक्स्ट, हरिप्रसाद चौरसिया क्या है? हरिप्रसाद चौरसिया जी क्या है, इतना सा आपको बताना है भाई। ये बहुत बड़े प्रसिद्ध बांसुरी वादक है, ठीक है ना। ये क्या है, बहुत प्रसिद्ध बांसुरी वादक है आपके हरिप्रसाद चौरसिया जी। अच्छा, अब एक बात जरा समझना दोस्तों, भाई आपके सीएचएसएल का एग्जाम नजदीक है, 12 अप्रैल को सीएचएसएल का एग्जाम है। और दोस्त यदि आप सीएचएसएल का डेली एक टेस्ट दोगे तो भाई आपका अच्छा प्रैक्टिस बन जाएगा, आप पूरे मतलब फ्लो में आ जाओगे। तो अब देर करने की जरूरत नहीं है। Y182 कोड का प्रयोग करके दोस्त सीएचएसएल के लिए एक अच्छा सा टेस्ट सीरीज है, ठीक है ना। इस टेस्ट सीरीज में 265 से ज्यादा टेस्ट हैं दोस्त, तो प्लीज आप लोग इसको ज्वाइन कर लो। और 78% ऑफ पे मिल रहा है तो बहुत ज्यादा इसका कॉस्ट भी नहीं होगा, आप इसको ले करके क्या कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और एसएससी और railway दोनों का कंबाइंड कोई लेना चाह रहा है कि सर मेरा CGL, CHSL, NTPC, group D ये सब भी कवर हो जाए, तो दोस्तों ऐसी स्थिति के लिए आपके लिए ये अड्डा का सबसे ब्रह्मास्त्र टाइप का चीज है जो एसएससी और railway प्राइम टेस्ट पैक, ठीक है ना। एक बार ले लो भैया, अनंत काल के लिए आनंद लेते रहोगे सिलेक्शन पाने के बाद, ठीक है ना। तो हम लोग मिलते हैं कल सुबह 11 बजे, तब तक के लिए गुड नाइट, अपना ध्यान दीजिएगा। कल सुबह 11 बजे मिलते हैं। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much my dear students.